नमस्कार दोस्तों और सम्कलेक्टिप्स में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज हम फिर एक रोचक विशाय के साथ उपस्तित हैं दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं कि यदि कोई वक्ती सपने में रुद्राक्ष देखता है तो उसके जीवन पे क्या प पति भगवान सीव के नित्रों से हुई है रुद्राक्ष का हिंदू धर्म में बहुत ही मानेता है अगर किसी व्यक्ति को असली रुद्राक्ष अगर मिल जाता है तो वो बहुत सारी समश्याओं से बज सकता है दोस्तों हिंदू धर्म में रुद्राक्ष में भगवान शुब माना जाता है दोस्तों भागवत गीता में भी बताया गया है कि कई जनमों के बाद एक जनम में आपको वो अवसर मिलता है जिसमें आप रुद्राक्ष की माला धरन करते हैं दोस्तों वैज्यानिक दृष्टिकों से हर सपने का कुछ न कुछ अर्थ होता है या विज् पर बहुत ही गहरा प्रभाव पड़ता है दोस्तों यदि कोई वैक्ति सपने में रुद्राक्ष देखना बहुत ही शुब माना गया है यदि कोई वैक्ति सपने में रुद्राक्ष देखता है तो उसके जीवन में उन्नती आने वाली होती है दोस्तों उस वैक्ति को आने आले भविष्व में बहुत ही सुप समचार प्राप्थ होने वाला होता है दोस्तों अगर कोई रोगी व्यक्ति रुद्राक्ष की सौपन में देखता है तो इसका मतलब है कि उसके स्वास्त में सुधार होने वाला है दोस्तों इसलिए यदि कोई व्यक्ति रुद्राक्ष को स्वापन में देखता है तो यह बहुत ही सुफल देने वाला स्वापन माना गया है इसलिए आपको सकरात्मक उर्जा का प्रवा होता है आपके जीवन में तो दोस्तों आज हमने जाना कि रुद्राक्च को स्वापन में देखने का क्या आर्थ होता है दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं हमारे चैनल को प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरूर करते ताकि इस तरह के रचनात्मक वीडियो आपको मिलते रहें धन्यवाद